मेरे प्यारे बच्चों नमस्कार। तो शुरू करते हैं आज क्लास, और आज क्लास में प्रश्न 6.5 के आगे के उदाहरण हल करवाएंगे। प्रश्न 6.5 के उदाहरण 1 से लेकर 36 तक कंप्लीट करवा चुके हैं। अगर आप लोगों ने कंप्लीट नहीं किए हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, कंप्लीट कर लेना। तो प्रश्न 6.5 के आगे के उदाहरण हल करने से पहले अगर आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो सबसे पहले सभी स्टूडेंट इस वीडियो को लाइक कर दें। अगर नए स्टूडेंट हो, चैनल से जुड़ना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ तो बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें, क्योंकि उसमें आपका ही फायदा है। जब भी हम वीडियो को अपलोड करेंगे तो यूट्यूब द्वारा नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा। अगर पुराने स्टूडेंट हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने फ्रेंड सर्किल में। तो स्टार्ट कर देते हैं आज क्लास। आपको दिख रहा होगा उदाहरण 32। ये उदाहरण 32 जो है पिछली क्लास में हो नहीं पाया था, इसलिए इस क्लास में हम उदाहरण 32 करवाएंगे। यहाँ पर लिखा है एफ एक्स बराबर three x power four plus four x cube minus twelve x square plus twelve द्वारा प्रदत्त फलन एफ के स्थानीय उच्चतम और स्थानीय निम्नतम मान ज्ञात कीजिए। तो ये उदाहरण 32 कौन से प्रकार का है? पहले प्रकार का ये उदाहरण 32 है। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं, ये जानकारी आपको भी होना चाहिए, क्योंकि हमने प्रश्न 6.5 का जब बेसिक पढ़ाया था तो वहां पर हमने ये बताया था कि कुल चार प्रकार के प्रश्नों का हल है, इसलिए यहाँ पर उदाहरण 32 हमने पहला प्रकार बताया है। तो इसका हल आप लोग देखो, सबसे पहले क्या लिखना है, दिया गया फलन, क्योंकि आपको ये भी हमने बताया था कि प्रश्न 6.5 के जब प्रश्नों को हल करो आपको फलन ही लेके चलना है। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं उदाहरण 32 का हल। सबसे पहले आप लोगों को लिखना है दिया गया फलन एफ एक्स बराबर थ्री एक्स पावर फोर पहला पद, दूसरा पद है फोर एक्स क्यू, तीसरा पद है ट्वेल्व एक्स स्क्वायर और लास्ट का पद क्या है, प्लस का बारह। अब आपको पता है कि पहले प्रकार में दो बार अपकलन होता है, तो आप लोगों को दो बार अपकलन करना है। तो एफ डैश एक्स बराबर चार आगे करेंगे तो तीन पहले से है तो बारह हो जाएगा, एक घात कम करेंगे तीन बचेगी। अब दूसरे पद का अपकलन करो, तीन आगे चार पहले से है तो चार तीनों बारह, एक्स स्क्वायर बचेगा, क्योंकि एक घात कम करेंगे ना, तीन में से एक घात कम करेंगे तो दो ही बचेगी। अब यहाँ पे आ जाओ, दो घात आगे करेंगे, बारह पहले से है, बारह दूनी चौबीस हो जाएगा और एक ही घात क्या बचेगी, दो में से एक जाएगा तो एक बचेगा। ठीक है, एक घात लिखी नहीं जाती है, जरूरत जब पड़ती है तब लिखी जाती है, लेकिन अभी जरूरत नहीं है एक घात, तो ना लिखो आप लोग। अब लास्ट का पद क्या है, अचर पद है। अचर पद का क्या होता है, जीरो होता है, तो इसे आप लोग ना लिखो, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो एक बार और आपको अपकलन करना है, तो एफ डबल डैश एक्स बराबर पहले पद का अपकलन करना है, घात आगे करेंगे ना, तीन आगे बारह पहले से है तो छत्तीस हो जाएगा एक्स स्क्वायर। ठीक है, अब दूसरे पद का अपकलन देखो, दो आगे करेंगे ना, बारह पहले से तो बारह दूनी चौबीस और एक की घात एक बचेगी, दो में से एक कम करेंगे एक घात बचेगी। अब यहाँ पे आ जाओ, चौबीस को ऐसे लिखेंगे क्योंकि चर का अचर में जब इंटू होता है तो अचर आगे आ जाता है और एक्स का अवकलन क्या होता है वन, तो आपको माइनस का चौबीस ही केवल लिखना है। तो यहाँ पर दो बार अवकलन हो चुका है। अब आपको क्या करना है कि एक्स के मान ज्ञात करना है। कहाँ से ज्ञात होगा, जो प्रथम कोटि के अवकलन की जो आंसर शीट है वहां से एक्स का मान निकलेगा। ये आपको दिख रहा है, यहीं से निकलेगा। तो एक लाइन लिखना पड़ेगी। जब एक्स के मान ज्ञात हो जाएंगे तो यहाँ पर चेक करेंगे, अगर धनात्मक मान आता है तो फलन निम्नतम होगा, अगर answer sheet F double dash की प्लस की आती है तो हमने बता ही दिया है निम्नतम मान होता है, और जीरो से छोटी आती है ऋणात्मक तो उच्चतम होता है। तो सबसे पहले आपको एक्स के मान निकाल लेना है। तो एक लाइन आपको लिखना पड़ेगी एक्स के मान निकालने के लिए। क्या लिखना पड़ेगी, एफ एक्स के उच्चिष्ट या निम्निष्ट मान के लिए। तो हिंदी देख लेते हैं उदाहरण बत्तीस में क्या लिखी है, वही यहाँ पर लिखना है। तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा स्थानीय उच्चतम और यहाँ पर क्या दिख रहा है, स्थानीय निम्नतम। तो यही हिंदी आपको लिखना है। हमने आपको बताया कि प्रश्न सिक्स पॉइंट फाइव में चाहे प्रश्नों को हल करो चाहे उदाहरण, तो आपको हिंदी देख लेना है, जो हिंदी लिखी हो वही आपको हल में हिंदी लिखना है, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे एफ एक्स के स्थानीय उच्चतम या स्थानीय निम्नतम मान के लिए, ये आपको हिंदी लिखना है। इसका मतलब क्या है, एफ डबल डैश एक्स बराबर जीरो करना है। तो यहाँ पे लिखना पड़ेगा आपको एफ डैश एक्स बराबर जीरो। अब एफ डैश एक्स की आंसर शीट देखो कितनी है, बारह एक्स क्यू पहला पद हो गया, दूसरा पद क्या है बारह एक्स स्क्वायर, तीसरा पद क्या है माइनस का चौबीस एक्स। अब आपको यहाँ से गुणनखंड करना है और एक्स के मान ज्ञात करना है। तो यहाँ पर पहले तो बारह कॉमन मिल रहा है और देखें तो सभी में हमें एक्स दिख रहा है, तो एक्स की घात हम लेंगे कॉमन, यहाँ पे तीन है, यहाँ पे दो है, यहाँ पे एक है। तो जब भी कॉमन घात में लेना है चर की तो कम घात कॉमन लेना पड़ती है। तो एक्स की घात एक दो तीन, तो हमें एक्स की घात एक कम दिख रही है, तो इसीलिए एक्स आपको कॉमन लेना है। तो यहाँ पे बारह चला जाएगा, एक घात यहाँ से कम करो एक्स की दो बचेगी, यहाँ पे बारह चला जाएगा, ठीक है। जब बारह चला जाएगा और यहाँ पर एक घात कम करो तो कितना मिलेगा, एक्स मिल जाएगा यहाँ पे बारह दूनी चौबीस, ठीक है, इतना मिलेगा। अब बारह का भाग लगाएंगे, ठीक है, और एक्स का भाग नहीं लगाएंगे क्योंकि जिसका मान निकालते हैं वो जीरो के बटे नहीं लिखते हैं, तो इसीलिए बारह का भाग लगाओ और यहाँ पे गुणनखंड करो, दो एकम दो, तो एक्स स्क्वायर प्लस का टू एक्स माइनस का एक्स माइनस का दो बराबर जीरो के बटे क्या लिखेंगे, बारह लिखेंगे। अब आप कहोगे एक्स यहाँ पे लिख दो साथ में, हमने बताया था जिसका मान निकालो जीरो के बटे नहीं लिखा जाता है, तो इसीलिए एक्स का मान निकालेंगे तो एक्स जीरो के बटे नहीं लिखा जाएगा, ये भी बात आपको पता हो। तो बारह का भाग लगा लेंगे तो जीरो के बटे बारह तो क्या लिखोगे, जीरो ही लिखोगे। अब देखो यहाँ पर गुणनखंड करेंगे, दो दो पद ले लेंगे, तो इन दो पदों में x कॉमन मिला तो x प्लस का दो, यहाँ से माइनस वन मिला कॉमन, क्योंकि जब कुछ कॉमन ना मिले तो वन मिलता है, तो यहाँ पर माइनस दोनों पदों में तो माइनस का वन आपको ले लेना कॉमन, तो x प्लस का कितना मिलेगा, दो मिलेगा, बराबर जीरो। अब इसके आगे हल देखो, इसको हम रफ कर देते हैं, ठीक है, और x के मान आपको ज्ञात करना है, तो आप लोग नोट करते रहा करो, ठीक है। तो यहाँ पर जब हम गुणनखंड करेंगे, x तो ऐसे रखेंगे, यहाँ पे देखो x प्लस टू आपको कॉमन ले लेना है, बचा हुआ दूसरे ब्रैकेट में लिखना है, x minus one equal zero. तो x के मान आपको मिले हैं, यहाँ से मिला है जीरो और यहाँ से कितना मिलेगा, वन मिलेगा, यहाँ से माइनस का टू मिलेगा। चाहो तो माइनस का टू पहले लिख लो, क्योंकि प्लस है तो माइनस मिलेगा और माइनस है तो प्लस मिलेगा। तो x के मान हमें तीन ज्ञात हो गए। अब x बराबर जीरो पर पहले चेक करेंगे, यहाँ पर चेक होता है एफ डबल डैश की जो आंसर शीट है वहां पे चेक करना है। तो x बराबर जीरो पर, ठीक है, जहां जहां x आपको दिख रहा है जीरो रखना है, तो f double dash zero equal छत्तीस इंटू जीरो का स्क्वायर, यहाँ पे x है ना जीरो रखना है, यहाँ पे चौबीस इंटू जीरो और यहाँ पर माइनस का चौबीस, ठीक है। अब थोड़ा सा हम इसको रफ करेंगे, अब आगे जो है हल करवाएंगे। तो यहाँ पर अगर देखा जाए पहला पद क्या मिलेगा, जीरो मिलेगा, दूसरा पद क्या मिलेगा, जीरो मिलेगा, और तीसरा पद चौबीस। तो यहाँ पर माइनस का चौबीस मिलेगा, जीरो से छोटी आंसर शीट आई है, तो जीरो से छोटी जब आई है तो क्या होगा आपको पता है, उच्चतम होगा फलन। तो यहाँ पे आपको लिख देना है x बराबर जीरो पर जो फलन एफ एक्स है स्थानीय क्या है, उच्चतम है, ऐसे करके आपको लिखना है, ठीक है। अब इसके बाद आपको बताया है कि स्थानीय उच्चतम और स्थानीय न्यूनतम मान ज्ञात कीजिए। तो फलन क्या पता चला, स्थानीय उच्चतम पता चला, तो स्थानीय उच्चतम मान ज्ञात हो जाएगा। तो यहाँ पे लिख देते हैं स्थानीय उच्चतम मान। अब आपको कहाँ रखना है, फलन में, जो फलन दिया गया है प्रश्न में उसी में आपको रख देना है, आंसर शीट ज्ञात हो जाएगी। तो फलन तो हम रफ कर चुके हैं, तो प्रश्न से देख लो, ठीक है। जहाँ जहाँ एक्स है कितना रखना है, जीरो रखना है, तो कितना है थ्री इंटू जीरो की पावर फोर लिखना है, क्योंकि एक्स की पावर फोर है। फिर दूसरा पद देखो प्लस फोर एक्स क्यू है, तो फोर इंटू जीरो की पावर थ्री। फिर तीसरा पद है बारह एक्स स्क्वायर, बारह इंटू जीरो का स्क्वायर प्लस का बारह। पहला पद क्या होगा, जीरो होगा, दूसरा पद भी जीरो होगा, तीसरा पद भी जीरो होगा, लास्ट में कितना मिलेगा बारह। तो ये आंसर शीट आई है उच्चतम मान बारह। किस पर आई है, एक्स बराबर जीरो पर आई है। ये एक आंसर शीट जो है निकल आई है, इसको आप नोट कर लो। अब इसके बाद में आपको एक्स बराबर माइनस दो पर चेक करना है, फलन उच्चतम होगा कि निम्नतम होगा। तो यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा एक्स बराबर माइनस दो पर, ठीक है। अब जहाँ जहाँ आपको एफ डबल डैश में एक्स दिख रहा है वहाँ पर आपको माइनस दो रखना है। तो एफ डबल डैश माइनस का टू रफ कर चुके हैं, यहाँ पर देख लो जहाँ जहाँ जीरो है आपको क्या रखना है, माइनस का दो रखना है। तो छत्तीस माइनस दो की घातें आप दो कर लो। अब दूसरा पद देखो प्लस का चौबीस इंटू जीरो है तो क्या रखना है, माइनस का दो रखना है और यहाँ पे माइनस का चौबीस, ठीक है। अब इसे हल करेंगे, पता करेंगे फलन उच्चतम होगा कि निम्नतम होगा। इसको हम रफ कर देते हैं, ठीक है। अब आगे देखो इसके, तो F minus F double dash minus का टू इक्वल हल करो तो यहाँ पर माइनस दो का स्क्वायर कितना मिलेगा, चार मिलेगा। चार का छत्तीस में गुणा करो, चार छंग चौबीस, ठीक है, चार तीन बारह, बारह और दो चौदह हो जाएगा। अब यहाँ पे देखो प्लस माइनस माइनस चौबीस दूनी अड़तालीस और माइनस का चौबीस, ठीक है। अब हमें एक सौ चौवालीस प्लस का मिल रहा है, दो पद माइनस के हैं ये, इन संख्याओं को जोड़ लो, ठीक है, आठ चार बारह, दो चार छः और एक सात। अब घटा लो, एक सौ चौवालीस प्लस का है और बहत्तर माइनस का है, तो यहाँ पर हम घटाएंगे तो प्लस का ही मिलेगा, चार में से दो गए दो मिलेगा, ठीक है, चौदह में सात गए तो सात मिलेगा। ये मिला हमें जीरो से बड़ी आंसर शीट मिली है, तो जीरो से बड़ी मिली है तो फलन क्या होगा, निम्नतम होगा। तो आपको यहाँ पे लिख देना है एक्स बराबर माइनस दो पर एफ एक्स स्थानीय निम्नतम है, ठीक है। ये पता चल गया है एक्स बराबर माइनस दो पर फलन स्थानीय न्यूनतम है। अब मान ज्ञात हो जाएगा, तो आपको लिखना है यहाँ पर स्थानीय न्यूनतम मान, इतना आप लोग नोट करो, हम इसको रफ करेंगे, ठीक है। अब आपको करना क्या है, फलन में रख देना है, जहाँ जहाँ एक्स है माइनस का दो रखना है। चलो प्रश्न में देख लो, थ्री एक्स की पावर फोर है तो थ्री माइनस टू की पावर कितनी मिलेगी, फोर मिलेगी। दूसरा पद देखो चार एक्स क्यू है तो फोर इंटू माइनस टू की पावर थ्री, ठीक है। अब तीसरा पद क्या है, बारह एक्स स्क्वायर है तो माइनस दो की घातें दो मिल जाएंगी, प्लस का बारह, ठीक है। अब हल करो, माइनस दो की घात चार कितना मिलेगा, सोलह मिलेगा। अब सोलह का तीन में गुणा करो, अड़तालीस मिला, ठीक है। अब माइनस दो की घातें तीन, आठ मिल जाएगा, माइनस का मिलेगा आठ, तो प्लस माइनस पहले माइनस कर लो। अब आठ का चार में इंटू करेंगे बत्तीस मिलेगा, यहाँ पर माइनस दो का स्क्वायर क्या मिलेगा, प्लस का चार मिलेगा, बारह चौक अड़तालीस माइनस का हो जाएगा, ठीक है। और प्लस का क्या मिला, बारह यहाँ पे। अब देखो यहाँ पर अड़तालीस से अड़तालीस कट जाएगा ना, घटाएंगे बत्तीस में से प्लस का बारह, दो में से दो गया जीरो मिलेगा, तीन में से एक गया दो मिलेगा, माइनस का क्या मिला हमें, बीस मिला, ठीक है। एक्स बराबर माइनस दो पर, ये आप लोग क्या करो नोट कर लो इसे, ये भी ज्ञात हो गया। अब एक मान और बचा है एक्स बराबर वन, उस पर भी हम चेक करेंगे फलन उच्चतम होगा कि निम्नतम होगा। तो यहाँ पे लिखना पड़ेगा एक्स बराबर वन पर एफ डबल डैश में आपको रखना है, जहाँ जहाँ एक्स है कितना रखना है वन। तो यहाँ पे देख लो ये एफ डबल डैश की आंसर सीट है और जहाँ जहाँ एक्स था माइनस दो रखा था, इस बार आपको जहाँ जहाँ आपको दिख रहा है माइनस दो क्या रखना है, वन रख देना है। तो छत्तीस into minus one means one आपको रखना है, वन का स्क्वायर यहाँ पे देखो प्लस का चौबीस माइनस दो है, कितना रखना है, वन रखना है, ठीक है। और माइनस का चौबीस आपको दिख रहा होगा जहाँ जहाँ माइनस दो था हमने क्या रख दिया, वन रख दिया। छत्तीस इंटू वन का स्क्वायर प्लस चौबीस इंटू वन और माइनस का चौबीस, इसको हम रफ कर देते हैं, आप लोग नोट करते रहा करो। यहाँ पे क्या मिलेगा, छत्तीस मिलेगा, यहाँ पे चौबीस मिलेगा, माइनस का चौबीस, ये कट गया तो प्लस का छत्तीस आया, मतलब जीरो से बड़ी आंसर सीट आई है, जीरो से बड़ी आई है तो स्थानीय निम्नतम होगा एक्स बराबर वन पर फलन। अब इसको हम रफ कर रहे हैं, आप लोग इतना नोट करो, ठीक है। इसको हम रफ कर देते हैं। अब आपको इसके आगे लिखना है एक्स बराबर वन पर, एक्स बराबर वन पर एफ एक्स स्थानीय निम्नतम है। तो इतना पता चल गया हमें एक्स बराबर वन पर फलन स्थानीय क्या है, निम्नतम है। अब निम्नतम मान ज्ञात हो जाएगा, तो यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा स्थानीय निम्नतम मान, अब जहाँ जहाँ एक्स है वहाँ पर वन रखना है, फलन जो प्रश्न में दिया है देख लो, प्रश्न में देख लो, एफ वन बराबर थ्री इंटू वन की पावर फोर लिखना है। फिर दूसरा पद क्या है, फोर एक्स क्यू है, तो फोर इंटू वन का cube minus twelve into one का स्क्वायर हो जाएगा। जहाँ जहाँ एक्स है वन रखना है, प्लस का बारह। कितने पद हैं, वन टू थ्री फोर, तो यहाँ पे देख लो वन टू थ्री फोर, ठीक है। तो यहाँ पे तीन मिला, यहाँ से चार मिला, यहाँ से बारह मिला, प्लस का बारह कट गया, तो कितना मिला सात। ये प्लस का था, ये माइनस का, इसलिए कट गया, ठीक है। तो चार और तीन सात, तो हमें स्थानीय न्यूनतम मान कितना मिला सात, एक्स बराबर वन पर मिला है। तो यह वन की आंसर शीट हमें पता चल गई। तो तीनों पर हमने मान ज्ञात कर लिया। ये तो कंप्लीट हो गया उदाहरण बत्तीस, क्योंकि ये पिछली क्लास में हो नहीं पाया था तो इसलिए इस क्लास में करवा दिया था, पिछली क्लास में छूट गया था, ठीक है। अब आगे देखो उदाहरण, इसको हम रफ कर देते हैं, ठीक है। अब आप लोग क्या करो, यहाँ पे उदाहरण सैंतीस, क्योंकि एक से लेकर छत्तीस तक करवा ही दिए थे, तो सैंतीस से देख लो। सैंतीस में क्या लिखा है, यदि एक समलंब चतुर्भुज के आधार के अतिरिक्त, अतिरिक्त का मतलब होता है अलावा, आधार के अलावा, कहता है तीनों भुजाओं की लंबाई दस सेंटीमीटर है, तब समलंब चतुर्भुज का अधिकतम क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो समलंब चतुर्भुज का चित्र आपको आता हो बनाना, तो यहाँ पर हम बना देंगे, आपको तैयार कर लेना समलंब चतुर्भुज का जो चित्र होता है। और क्षेत्रफल आपको पता है क्या होता है, एक बटा दो समांतर भुजाओं का योगफल गुणे ऊंचाई। फार्मूला भी याद होना चाहिए समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल। तो इसको हल करने से पहले हम यही बताते हैं आपको, फार्मूला जरूर याद होना चाहिए। तो हम यहाँ पे हल करेंगे और याद कर लेना अगर फार्मूला आप लोगों को ना याद हो तो। पहले चित्र आप लोग देखो कि समलंब चतुर्भुज का चित्र कैसे बनाया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर हम समलंब चतुर्भुज का चित्र बना देते हैं, ठीक है। ऐसे करके आपको बना लेना है। ये क्या है, समलंब चतुर्भुज का चित्र है, फिगर है। तो A B C D E और एफ। अब देखो यहाँ पर क्या बताया गया है, समलंब चतुर्भुज के आधार के अतिरिक्त तीनों भुजाओं की लंबाई दस है। तो ये आधार यहाँ पर दस कर लो सेंटीमीटर, और तीन भुजाएँ कौन सी हैं, एक दो और तीन, ये बताई हैं। इनकी लंबाई कितनी है, दस सेंटीमीटर बताई है। तो यहाँ पर आपको दस कर देना है, दस सेंटीमीटर यहाँ पर, दस सेंटीमीटर यहाँ पर, दस सेंटीमीटर, तो यहाँ पर दस सेंटीमीटर, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक की जितनी दूरी है उतनी दूरी यहाँ से यहाँ तक की। अगर ये दस है तो ये भी क्या है, दस है। और प्रश्न बोला भी है कि समलंब चतुर्भुज के आधार के अतिरिक्त, आधार के अलावा बताया है, जो तीन भुजाएं हैं उनकी दस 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 है। तो इसलिए हमने क्या लिखा यहाँ पे दस इसलिए लिखा क्योंकि यहाँ से यहाँ तक की जो दूरी है वो यहाँ से यहाँ तक की होगी, ठीक है। अब आपको क्या करना है, फार्मूला, फार्मूले के हिसाब से ही आपको मानों को ज्ञात करना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर फार्मूला लिख देते हैं, आप लोग याद कर लेना अगर याद ना हो। समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल, समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या होता है, एक बटा दो समांतर भुजाओं का योगफल, समांतर भुजाओं का योगफल और गुणे ऊंचाई, ठीक है, एच कर लो यहाँ पे। तो समांतर भुजाओं का योगफल, अब समांतर भुजाएं देखना है आपको समलंब चतुर्भुज में, तो समांतर भुजाएं ए बी है और क्या है सी डी, यही तो समांतर भुजाएं। तो ए बी में हमें क्या ज्ञात है, केवल और केवल, क्योंकि ए बी के कितने पार्ट हैं, एक दो तीन, मतलब A E plus E F plus F B. समझा रहे हैं आपको, हल तो करवाएंगे, पहले समझ लो। तो ए ई पता नहीं है, ई एफ पता है दस और एफ बी पता नहीं, तो इसे ज्ञात करो पहले ए ई और एफ बी। और ऊंचाई भी नहीं पता है, ये क्या है ऊंचाई, ये भी नहीं पता है, तो ऊंचाई भी हमें ज्ञात करना है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने क्या ले लिया, थीटा कोण ले लिया। चाहे ये वाला समकोण त्रिभुज देख लो, चाहे ये वाला देख लो, कोई सा एक देख लो, ठीक है। तो हम ये वाला समकोण त्रिभुज ले लेते हैं, यहाँ से हम ए ई पता कर लेंगे, अगर ए ई जितनी होगी उतनी ही एफ बी होगी, ये त्रिभुज बराबर हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ से हम ए ई ज्ञात करेंगे। तो समकोण त्रिभुज यहाँ पे लिख लो आप लोग, समकोण त्रिभुज ए ई डी से, तो से लिखो चाहे मैं लिखो, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर अगर हम कॉस थीटा ले लें, क्या होता है, आधार बटे कर्ण होता है। तो यहाँ पे आधार बटे कर्ण लिख लिया, आधार क्या है, ए ई है, और नब्बे के सामने क्या मिलेगा, कर्ण मिलेगा ए डी, ठीक है। इसे हम रफ कर देते हैं, ये तो हमने समझाने के लिए आपको बताया है कि आपको किसके किसके मान ज्ञात करना है, क्योंकि आपको पता है जब हमें एक समीकरण मिलेगा समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल, उसी पर हमें दो बार अवकलन करना है, क्योंकि ये उदाहरण जो सैंतीस है पहले प्रकार का ये है, क्योंकि हिंदी वाले सवाल हमने बताए थे पहले प्रकार से ही आपको हल करना, मीन्स दो बार आपको अवकलन करना है। और ये भी जानकारी आपको होना चाहिए कि किस पर अवकलन होगा, अधिकतम किसके पास लिखा, क्षेत्रफल के पास, तो क्षेत्रफल पर ही दो बार अवकलन करना है। और किसके सापेक्ष करना है, यहाँ पर जब समीकरण निकलेगा क्षेत्रफल का तब उसके बाद पता चलेगा। तो पहले तो हम क्या करेंगे, मानों को ज्ञात करेंगे, उसके बाद आपको बताएंगे किसके सापेक्ष अवकलन करना है।
तो ए ई हमें यहाँ से निकालना है और ए डी पता है कितनी है, दस। तो कॉस थीटा बराबर A E upon A D का मान दस है, गुणा करेंगे तो ए ई हमें पता चल गया कि क्या है, दस कॉस थीटा है, ठीक है। अब ए ई जितनी है यहाँ पर उतनी ही क्या होगी, एफ बी होगी, ठीक है, ए ई और एफ बी। तो हमें ये पता चल गया, ये पता चल गया। अब ऊंचाई के लिए चाहे ई डी ज्ञात कर लो चाहे सी एफ ज्ञात कर लो, एक ही बात है। तो यही हम त्रिभुज ले लेंगे और इसमें अब की इस बार साइन थीटा लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं साइन थीटा बराबर लंब बटे कर्ण होता है। ये सब लाल बटे कक्का से हम लिख रहे हैं, ये आपको टेंथ में पढ़ाया गया होगा त्रिकोणमिति में, लाल बटे कक्का, एल का मतलब लंब, ए का मतलब आधार, फिर लंब आ गया, आ गया नीचे के डबल के है, के का मतलब कर्ण, ए का मतलब आधार। तो साइन थीटा पहले में ही मिलता है और दूसरे में कॉस थीटा मिलता है, तीसरे में टेन थीटा मिलता है। तो साइन थीटा लंब बटे कर्ण, तो लंब यहाँ पर थीटा के सामने है ई डी और कर्ण यहाँ पे क्या है, ए डी है, ए डी, ठीक है। तो साइन थीटा बराबर ई डी का मान हमें ज्ञात करना है, ऊंचाई ए डी पता है दस है, गुणा कर लो तो ई डी बराबर क्या आएगा, दस साइन थीटा। तो ऊंचाई भी पता चल गई हमें और हमें ए ई और एफ भी पता चल गया। इतना आप लोग नोट करो। अब इसको हम रफ करेंगे, अब फार्मूला लगाएंगे समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल। इसको हम रफ कर देते हैं, ठीक है, इसको भी और इसको भी। अब आगे देखो, तो यहाँ पर हम लिख रहे हैं समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल, शॉर्ट में ऐसे लिखो चतुर्भुज, ठीक है। चतुर्भुज का क्षेत्रफल ए से लिखना है, बराबर एक बटा दो समांतर को शॉर्ट में ऐसे लिखो, ठीक है, समांतर शॉर्ट में, सब कुछ शॉर्ट में लिखो, समांतर को शॉर्ट में और चतुर्भुज को शॉर्ट में। समांतर भुजाओं का योगफल, यहाँ पे भुजाएं लिखो, ठीक है, समांतर भुजाओं का योग फल और गुणे ऊंचाई, यहाँ पर इंटू यहाँ पे कर लेते हैं, ठीक है, स्पेस थोड़ा सा कम है ना इसलिए धीरे धीरे सॉल्व करवा रहे हैं, आप लोगों के समझ में आ जाए इसलिए जल्दी नहीं कर रहे हैं। तो ए बराबर वन अपॉइंट टू, अब समांतर भुजाओं का योगफल तो हमें पता है कि ए एफ, ठीक है, प्लस फिगर से लिख रहे हैं, फिगर से लिख रहे हैं, हम फिगर बना देते हैं, आपको समझा देते हैं कहाँ से लिख रहे हैं, इसको हम रफ कर देते हैं, ठीक है।
देखो हम फिगर बना देते हैं, फिर आपको समझा रहे कैसे आपको लिखना है। यहाँ पे यही था फिगर, ठीक है, ए बी सी और डी, ई और एफ, ठीक है। तो समांतर भुजाएं एक ए बी है और एक क्या है सी डी, इन्हें जोड़ना है। तो ए बी के कितने पार्ट हैं, एक दो तीन, तीनों लिखो, तीनों लिखो, ए ई, ठीक है, प्लस ई एफ और प्लस एफ बी प्लस का सी डी, ठीक है। तो ये यहाँ से यहाँ तक ए बी हो गया, ठीक है, क्योंकि तीन पार्ट हैं, एक दो तीन, एक दो तीन। अब इसके सामने क्या है, सी डी समांतर है ना, जोड़ना है, और गुणे ऊंचाई, ऊंचाई चाहे ई डी कर लो चाहे एफ सी कर लो। तो यहाँ पे ई डी हम लिख देते हैं। अब इसको हम रफ कर देते हैं। अब आपके समझ में आया होगा, हमने फिगर से लिखा है। तो वन अपॉन टू ए ई का मान देखो कितना है, दस कॉस थीटा, और एफ बी का मान भी दस कॉस थीटा है, ई एफ का मान दस था, ठीक है। एफ बी का मान लिखो दस कॉस थीटा, और सी डी का मान, सी डी यहाँ पर, हाँ सी डी भी दस कॉस थीटा है, ए ई, ई एफ और सी डी का मान दस है केवल, ऊपर वाली है जे, जे वाली, ठीक है। और ई डी देख लो यहाँ पर क्या है, दस साइन थीटा, ये ऊंचाई है ई डी। अब आपको क्या करना है, अवकलन करना है। इसको हम रफ कर देते हैं, दो बार आपको अवकलन करना है। और यहाँ पर ज़्यादातर आपको चर क्या दिख रहा है, थीटा दिख रहा है, तो थीटा के सापेक्ष ही आपको अवकलन करना है। जय महाकाल, जल्दी लग जा सवाल, नहीं तो पेपर में हो जाएगा बवाल। तो आप लोग कमेंट वमेंट कर दिया करो, अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल भी सब्सक्राइब कर दिया करो, और बेल आइकन जरूर प्रेस किया करो, क्योंकि उसमें आपका फ़ायदा है। जब भी हम वीडियो को अपलोड करेंगे तो नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। आप सिलेबस भी तैयार कर सकते हो। ए टू जेड हम आपको पढ़ा रहे हैं, आपको पता है कोचिंग में तो ऐसा मिलेगा नहीं आपको, फ्री में हम आपको ये प्रोवाइड करवा रहे हैं। तो इसीलिए लाइक में कोई पैसा नहीं पड़ता है, सब्सक्राइब करने पर भी कोई पैसा नहीं पड़ता है। फ्री में लाइक होता है, सब्सक्राइब होता है, बेल आइकन भी फ्री में ही प्रेस होता है। तो जो फ्री में है वो तो कर दिया करो, जहाँ पर पैसे लग रहे हैं वहाँ पर ना क्या करो, ठीक है। तो आगे देखो यहाँ पर एक जैसे पद हम जोड़ेंगे तो ए बराबर कितना होगा, वन अपॉइंट टू, दस कॉस थीटा दस कॉस थीटा, ठीक है, बीस हो जाएगा, दस दस ये बीस हो गया, ठीक है। यहाँ पर हाँ दस दस बीस और ये भी बीस हो जाएगा, और बाहर क्या है दस साइन थीटा, ठीक है। अब आपको क्या करना है, ये बीस कॉमन ले लेना है और ये दस भी ले लेना है, बीस गुणे दस बाहर निकलेगा, और दो से चाहो तो काट लो, दो पंचे दस, तो बीस पंचे सौ बाहर आएगा। तो क्या कर लें, सौ बाहर कर लें, तो वन प्लस का कॉस थीटा इंटू क्या रहेगा यहाँ पे, साइन थीटा, ठीक है। अब आपको क्या करना है, साइन थीटा का इंटू कर देना है, अभी अवकलन नहीं कर रहे हैं। तो साइन थीटा into plus sine theta into cos theta. अवकलन अगर आप लोगों ने अभी कर लिया तो पहले पद का तो हो जाएगा साइन थीटा कॉस थीटा, लेकिन यहाँ पर गुणन नियम लगाना पड़ेगा प्रथम और द्वितीय। तो इसे बना लो साइन टू थीटा बना लो, two sine theta into cos theta, तो दो यहाँ से ले लो, अंदर इंटू करेंगे, ठीक है। तो ए बराबर बाहर पचास रखो, तो two sine theta into two sine theta into cos theta, यहाँ पर साइन टू थीटा बन गया। आगे देखो अभी ये खत्म नहीं हुआ है, अभी अवकलन ही नहीं हुआ है, थोड़ा सा लॉन्ग है ये, देख लो आप लोग, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, ए बराबर पचास, तो यहाँ पर क्या आएगा टू साइन थीटा, पहला पद हो गया, दूसरा पद देखो two sine theta into cos theta, क्या होगा साइन टू थीटा होगा। इसे समीकरण एक डालो, क्योंकि बाद में हमें अधिकतम क्षेत्रफल भी ज्ञात करना है। थीटा का मान निकलेगा, चेक होगा, चेक करने पर हमें क्या मिलेगा, अधिकतम मिलेगा, मतलब निगेटिव की आंसर शीट मिलेगी D two A upon D x D theta square की, ठीक है। तो पहले तो अवकलन करो थीटा के सापेक्ष, तो पचास ऐसे लिखेंगे, यहाँ पर क्या आएगा साइन का क्या होगा कॉस थीटा होगा, इसका भी कॉस थीटा होगा, लेकिन टू थीटा का दोबारा करेंगे टू निकलेगा, ठीक है। फिर एक बार अवकलन करो, D two A upon D theta square, पचास को ऐसे लिखेंगे और इसका अवकलन करेंगे तो माइनस का क्या होगा साइन थीटा होगा, इसका भी माइनस का साइन थीटा होगा, लेकिन टू थीटा का दोबारा करेंगे दो पहले ही से और दो निकलेगा, कितना हो जाएगा चार हो जाएगा। अवकलन तो आपको आता है ना, क्योंकि पार्ट पाँच सांद्रता तथा अवकलनीयता में अवकलन हमने आप, आप लोगों को पढ़ाया था प्रश्नावली फाइव पॉइंट टू से लेके प्रश्नावली फाइव पॉइंट सेवन तक videos पड़े हुए हैं प्ले लिस्ट में, आप लोग देख लेना, ठीक है। जिस स्टूडेंट ने अभी तक अवकलन ही तैयार नहीं किया है तो अवकलन जरूर तैयार कर लेना, क्योंकि जिस स्टूडेंट ने अवकलन नहीं तैयार किया उसको समाकलन समझ में नहीं आएगा। तो इसीलिए बोल रहे हैं अवकलन तैयार जरूर करना, क्योंकि समाकलन अगर आप लोगों को सीखना है, समाकलन में अवकलन होता है और बेसिक हमने थोड़ा सा पढ़ा दिया है तो वहाँ पर समझ लेना है कि समाकलन में अवकलन अपान में होता है, ये बात हम बता चुके हैं, बेसिक पढ़ाया था ना, प्रश्नावली सेवन पॉइंट वन का बेसिक पढ़ाया था। चलो आगे यहाँ पर देखते हैं, पहले इसे हल करेंगे, उसके बाद हम बात करेंगे पार्ट सात की समाकलन के। पहले इसे भी कंप्लीट करना ज़रूरी है, ठीक है। तो थोड़ा सा हल करो, दो बाहर निकाल लो, माइनस का सौ मिल जाएगा, ठीक है। तो साइन थीटा प्लस का रहेगा और यहाँ पर भी प्लस का रहेगा, टू साइन टू थीटा, ठीक है। अब आपको क्या करना है, थीटा का मान निकालना है। कहाँ से निकलेगा, प्रथम कोटि के अवकलन की जो आंसर शीट है वहाँ से थीटा का मान निकलेगा। तो एक लाइन आपको लिखना पड़ेगी यहाँ पर, ए के उच्चिष्ट या निम्निष्ठ मान के लिए। तो देख लेते हैं उदाहरण सैंतीस में हिंदी, क्योंकि जो हिंदी लिखी है उदाहरण में वही तो लिखना है। तो अधिकतम लिखा है, अधिकतम का अपोजिट बता दो आप लोग, महत्तम, महत्तम और अधिकतम एक ही बात होती है, न्यूनतम लिखो इसका अपोजिट। तो यहाँ पर एक है अधिकतम या अधिकतम या न्यूनतम मान के लिए। चलो आगे बढ़ते हैं, हम D A upon D theta बराबर जीरो कर लेते हैं, ठीक है। तो D A upon D theta का आंसर शीट यही है, दो बाहर लेके लिखो सौ कॉस थीटा प्लस का कॉस टू थीटा बराबर जीरो, ठीक है। अब आपको क्या करना, सौ का भाग लगा देना है, तो कॉस थीटा प्लस का कॉस टू थीटा बराबर जीरो के बटे सौ, तो जीरो के बटे सौ तो जीरो ही लिखो। अब इसको उस तरफ लेके जाओ, चाहे इसको लेके जाओ चाहे उसको लेके जाओ। तो हम क्या करेंगे, इसको लेके जाएंगे, जिसमें कोण कम है उसको पक्षांतर करो, तो माइनस का कॉस थीटा मिलेगा। अब बताइए कॉस से कॉस हटाना है, लेकिन ये माइनस पहले हटा दो, तो कौन से चतुर्थांश में कॉस माइनस होता है, द्वितीय में होता है, एक सीढ़ी होती है, सीढ़ी पहले में प्लस होता है, अब आ जाओ दूसरे में, तो दूसरे में माइनस होता है, दूसरे में होता है और चतुर्थ में होता है, लेकिन एक सीढ़ी है जो पहले मिल जाए उसे ले लेना है। तो द्वितीय चतुर्थांश में क्या होता है, एक सौ अस्सी अंश माइनस थीटा, तो यहाँ पर लिख देंगे कॉस से कॉस हटाएंगे। तो आगे देखो अभी ये खत्म नहीं हुआ है, ठीक है, इसको हम रफ कर देते हैं। अब देखो आगे तो क्या लिखना है, कॉस टू थीटा बराबर कॉस वन एट्टी माइनस थीटा, ठीक है। वन एट्टी माइनस थीटा क्या होता है, माइनस का कॉस थीटा, ठीक है, माइनस हट गया, कॉस से कॉस हटा दो अभी यहाँ से, तो two theta equal pi minus theta, theta को इस तरफ लाओ तो प्लस का हो जाएगा थ्री थीटा इक्वल पाई मिलेगा, theta equal pi by three. अब इसी पे चेक करो, ये जो आंसर शीट आपको दिख रही है D two A upon D theta square की, यहीं पे चेक करो तो थीटा बराबर पाई बाई थ्री पर आपको <laughs> लिखना है ऐसे करके, ठीक है। अब चेक करो जहाँ जहाँ थीटा आपको दिख रहा है पाई बाई थ्री आपको रख देना है, और अधिकतम ही आपको यहाँ पर लाना है, क्योंकि उदाहरण में लिखा भी है कि अधिकतम जो है क्षेत्रफल आपको, अधिकतम क्षेत्रफल आपको यहाँ पे बताना है। चलो देखो यहाँ पर तो माइनस का हंड्रेड है, ठीक है, साइन थीटा का मान रख दो पाई बाई थ्री, ठीक है, यहाँ पे रखो टू साइन टू पहले से है और थीटा पाई बाई थ्री, ठीक है। अब मान रखेंगे तो साइन साठ अंश का मान रूट थ्री अपॉन टू होता है प्लस टू, ये देखो तिच्छा अठारह एक सौ बीस, साइन एक सौ बीस अंश का मान बताइए, ये 120 होता है, ठीक है, two pi upon three. Sine 120 अंश का मान आपको बता, जो साइन 60 अंश का मान होता है वही 120 अंश का मान होता है, ठीक है, क्योंकि साइन और कॉसिक 90 के ऊपर दोनों प्लस होते हैं। तो ऐसे रूट थ्री अपॉन टू आप लोगों को लिख लेना है। तो माइनस का 100, तो यहाँ पर जोड़ो टू रूट थ्री एक रूट थ्री, तो three root three upon two, तो पचास मिल जाएगा। यहाँ पे कैंसिल करेंगे, पाँच तीन पंद्रह, ये डेढ़ सौ मिलेगा, ठीक है, और मिला है जीरो से छोटा, तो ये पत ये निकल आया क्षेत्रफल अधिकतम है समलंब चतुर्भुज का। तो इसको हम रफ कर देते हैं। चलो आगे देखो, अब आपको लिखना है थीटा बराबर पाई बाई थ्री पर ए क्या है, समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल अधिकतम है, ठीक है, एक लग गया। अब बोला है अधिकतम क्षेत्रफल का मान भी ज्ञात कीजिए, तो यहाँ पे लिख देना है अधिकतम क्षेत्रफल, अधिकतम क्षेत्रफल ए बराबर, पहले तो आंसर शीट बताओ कितनी थी, 100, ठीक है, और क्या था यहाँ पर, यहाँ से अगर देखा जाए, ठीक है, साइन थीटा और प्लस का साइन टू थीटा, यही था ना, और बाहर 50 रख लो, 50 था, ठीक है, ऐसे करके यही था जब हमने समीकरण एक हमने डाला था ना समीकरण एक, तो वही आपको लिखना है और ठीक है, और यहीं पे आपको थीटा का मान रख देना है पाई बाई थ्री। चलो आगे बढ़ो, तो 50 साइन पाई बाई थ्री, ठीक है, यहाँ पर रखो sine two pi upon three, और यहाँ पर दो का गुणा किया था ना, तो यहाँ पे दो भी होगा, ठीक है, क्योंकि देख लेना समीकरण एक थोड़ा सा देख लेना, क्योंकि हमने रफ कर दिया ना इसलिए। रूट थ्री अपॉन टू, यहाँ पे रूट थ्री अपॉन टू, ठीक है। अब इसको हम रफ कर रहे हैं, थोड़ा सा हल करो, पचास, यहाँ पे टू रूट थ्री और root three, three root three upon two, ठीक है। तो यहाँ पर काट लो, कितना मिलेगा, पच्चीस मिल जाएगा, पचास से कटेगा ना दो, ठीक है। अब आपको क्या करना है, इंटू करना है पच्चीस का तीन में, पच्चीस तिया पचहत्तर रूट थ्री, और सेंटीमीटर स्क्वायर लिखना, क्षेत्रफल का मात्रक यही होता है। तो अधिकतम क्षेत्रफल इतना आया पचहत्तर रूट थ्री, और ये जो लिखा है हमने समीकरण एक से लिखा है, ठीक है, पचास into two sine theta plus sine two theta, ये कंप्लीट हो गया उदाहरण सैंतीस। अब अगला उदाहरण हल करवाएंगे, इसको हम रफ कर देते हैं। उदाहरण अड़तीस आप लोग डालो, यहाँ पर हम नंबर चेंज कर देते हैं, अड़तीस। अब देखो अड़तीस में क्या लिखा, सिद्ध कीजिए कि एक शंकु के अंतर्गत महत्तम वक्र पृष्ठ वाले लंबवृत्तीय बेलन की त्रिज्या शंकु की त्रिज्या की आधी है। तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा लंबवृत्तीय बेलन की जो त्रिज्या है शंकु की त्रिज्या की आधी होती है, ये सिद्ध करना है। लेकिन उससे पहले क्या सिद्ध करना है, शंकु के अंतर्गत मतलब शंकु के अंदर महत्तम वक्र पृष्ठ वाले लंबवृत्तीय बेलन, मतलब महत्तम वक्र पृष्ठ बेलन का आपको दिखाना है, महत्तम दिखाना है जो शंकु के अंदर है। महत्तम दिखाने के बाद में फिर उसके बाद जो बेलन की त्रिज्या है वो शंकु की त्रिज्या की आधी आपको सिद्ध करना, मतलब दो बातें यहाँ पर बताना है। पहले वक्र पृष्ठ महत्तम बताना है, उसके बाद त्रिज्या बेलन की और आधी किसके बताना है, शंकु की त्रिज्या की। तो यहाँ पर फिगर बनेगा, तो यहाँ पर हम फिगर बना देते हैं, ठीक है। ये शंकु है, ए डालो, वी डालो और सी, ये बिंदु हैं। बिंदु चाहे आप पी क्यू आर ले लो, चाहे कुछ भी ले लो, चाहे ए बी सी ले लो, जो हमने लिए हैं, ठीक है। शंकु बनाओ पहले। अब शंकु के अंदर क्या बताया है, वेलन है, लिखा है शंकु के अंतर्गत, इसका मतलब है शंकु के अंदर, ठीक है। पहले तो पूरा शंकु बनाओ, लंबवृत्तीय है ना, तो ये नब्बे का बनेगा लंबवृत्तीय शंकु, ठीक है। ये लंब पड़ा है, इसीलिए इसका नाम है लंबवृत्तीय शंकु। और लंबवृत्तीय बेलन भी देख लो, यहाँ से मिलाना है आपको, अंदर बेलन बनाना है, ठीक है, ठीक है, ऐसे करके बेलन बनाना है। अब आपको यहाँ पर दिया कुछ नहीं है, ना त्रिज्या दी है शंकु की ना बेलन की, तो बड़े वाले की कैपिटल लेना है त्रिज्या और ऊंचाई, और जो बेलन छोटा है अंदर है तो उसकी स्मॉल लेटर में लेना है। तो बेलन की त्रिज्या हमने क्या ले ली, आर ले ली, और शंकु की त्रिज्या कैपिटल आर ले ली, ठीक है। शंकु की ऊंचाई भी हमने कैपिटल एच ले ली, और इसकी ऊंचाई हमने स्मॉल एच ले ली। और यहाँ पर आपको क्या करना है, ओ डैश कर लेना है, यहाँ पर ओ कर लो, ठीक है। यहाँ पे अल्फा ले लो, कोण अर्ध शीर्ष कोण अल्फा जरूरत पड़ेगी इसलिए बोल रहा है, क्योंकि हमें वक्र पृष्ठ बेलन का महत्तम बताना, मतलब टू पाई आर एच। तो बेलन की त्रिज्या तो आर है, लेकिन ऊंचाई जो है नहीं ज्ञात है। ऊंचाई और ज्ञात करेंगे ना, क्योंकि अवकलन जब हम करेंगे, ये क्या है, बेलन का वक्र वक्र अवकलन या तो आर के सापेक्ष होगा या तो एच के सापेक्ष। तो एच का मान हम आर के पदों में निकाल लेंगे, तो आर के सापेक्ष अवकलन कर लेंगे, क्योंकि आपको ये तो पता है कि वक्र पृष्ठ पर दो बार अवकलन होगा बेलन का, लेकिन किसके सापेक्ष होगा ये नहीं पता है, तो हम आपको बता देंगे, फार्मूला लगाएंगे। अभी तो बता रहे, अभी सीख लो ना, क्योंकि आर या एच के सापेक्ष अवकलन होगा तो एच का मान आर के पदों में निकाल लो, जो चर यहाँ पे ज़्यादा बार आ जाए उसके सापेक्ष अवकलन होगा। यहाँ पर आर एक बार है, एच एक बार अभी पता नहीं है, तो इसीलिए एच का मान निकाल लेंगे आर के पदों में, आर ज़्यादा बार हो जाएगा, जो चर ज़्यादा बार आएगा उसी के सापेक्ष अवकलन होगा। ये ट्रिक है जब भी हिंदी वाले प्रश्न हल करो प्रश्न 6.5 में, ये बात भी आपको ध्यान रखना है, क्योंकि प्रश्न में बताएगा नहीं किसके सापेक्ष आपको अवकलन करना है, खुद सोचना पड़ेगा आपको। तो वही चीज़ हम यहाँ पे बता रहे हैं। पहले हम क्या करेंगे, हमें एच ज्ञात करने, कर लेना है। एच के लिए आपको पता है ओ डैश ए पता हो, क्योंकि जब हम एच ज्ञात करेंगे मतलब ओ ओ डैश, तो ज़्यादा में से ओ ए में से हम क्या घटा देंगे, ओ डैश ए घटा लेंगे। तो ओ ए कितनी है, कैपिटल एच है, ओ डैश ए ज्ञात करो यहाँ से, तब आपको एच पता चल जाएगा बेलन का। ठीक है, तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, ये वाला जो है ले लेंगे समकोण त्रिभुज ए ओ, ए ओ डैश, यहाँ पर कोई बिंदु ले लो, तो यहाँ पे पी क्यू आर एस, ठीक है, पी क्यू आर एस ले लो, तो ए ओ डैश क्यू से टेन अल्फा बराबर लंब बटे आधार, क्योंकि हमें ये तो लेना ही लेना है, और ये वाली इसलिए लेना है क्योंकि यहाँ से यहाँ तक त्रिज्या आर है बेलन की, तो ये भी त्रिज्या क्या होगी आर, ठीक है, तो आर लेना है और ये वाला लेना है ओ डैश से, तो टेन थीटा लंब बटे आधार, तो लंब क्या है ओ डैश क्यू है और आधार क्या है, इसका आधार यही तो है 90 के सामने, ये तो कर्ण है, ये तिरछी ऊंचाई है, ठीक है, तो ये कर्ण है, आधार तो ओ डैश ए है, इसको हम रफ कर देते हैं, ठीक है। टेन अल्फा बराबर ओ डैश ए आर है और ओ डैश ए हमें ज्ञात करना है क्योंकि हमें एच ज्ञात करना है इसलिए, तो इसका इसमें इंटू करो और इसे नीचे भेज दो, तो ओ डैश ए बराबर आर अपॉन टेन अल्फा, ठीक है, ओ डैश ए बराबर आर कॉट अल्फा, ये पता चल गया। अब आराम से हम बेलन की ऊंचाई ज्ञात कर सकते हैं, ठीक है, इसको हम रफ कर देते हैं, फिगर की अब ज़रूरत नहीं है। जरू-, ज़रूरत पड़ेगी कब, जब हम बेलन की त्रिज्या और शंकु की त्रिज्या की आधी, ए, सिद्ध करेंगे यहाँ पर, तब ज़रूरत पड़ेगी फिगर की, लेकिन थोड़ा सा फिगर आप लोग ध्यान रखना है, ठीक है। इसको हम रफ कर देते हैं। अब देखो, अब लिखो चूंकि यही लिख लो, ओ ओ डैश बराबर ओ ए माइनस का O dash A, O dash S है और ओ ए कैपिटल एच है माइनस ओ डैश ए अभी निकाली है आर कॉट थीटा, थीटा था कि अल्फा लिया था, जो भी लिया हो अर्ध शीर्ष कोण वही आपको लिखना है, ठीक है। इसे समीकरण एक डालो, अब हमें ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है, इस समीकरण की। तो यहाँ पे लिखो वेलन का वक्र पृष्ठ, वेलन का वक्र पृष्ठ यस बराबर लिख लो टू पाई आर एच, ठीक है। तो यस बराबर टू पाई आर ऐसे रखो, एच का मान यहाँ से रखो, H minus R cot alpha, समीकरण एक से, यहाँ पे लिख दो समीकरण एक से, इसे हम रफ कर देते हैं, ठीक है। अब आपको दिख रहा है कि जो आर है और एस है, आर दो बार है, यहाँ पे देखो एस एक बार है, कैपिटल एस, तो जो ज़्यादा चर आपको मिल जाए इस तरफ उसी के सापेक्ष अवकलन करना है, क्योंकि प्रश्न में नहीं बताएगा ये बात, ये बात आप खुद अपने आप सोचना पड़ेगी। तो यही ट्रिक है जो हम आपको बता रहे हैं, जो चर ज़्यादा बार है उसके सापेक्ष आपको अवकलन करना है। तो आर दो बार है इसीलिए आर के सापेक्ष अवकलन करना है। तो आर का इंटू कर दो तो अवकलन सरल हो जाएगा। ऐसे करोगे दो बार अवकलन होगा, फर्स्ट और सेकंड, तो इसलिए आर का अंदर इंटू कर देंगे तो हमें अवकलन करने में आराम रहेगी। करो अवकलन दो बार, आर के सापेक्ष करना है, ठीक है। टू पाई आर का यहाँ से वन हो जाएगा, यहाँ पे टू आर कॉट अल्फा। फिर एक बार और अवकलन करो, क्योंकि पहले प्रकार का ये उदाहरण अड़तीस है, इसलिए आपको दो बार अवकलन करना है। टू पाई एच का जीरो और यहाँ पे आर का वन, क्या मिलेगा, कॉट अल्फा मिलेगा। बाहर क्या निकलेगा, माइनस का चार पाई कॉट अल्फा। अब आर का मान निकालना है, क्योंकि जिसके सापेक्ष आप अवकलन करते हो उसी का मान निकालना पड़ता है, ये बात भी आपको पता हो। तो आर के सापेक्ष अवकलन किया तो आर का मान निकलेगा, कहाँ से निकलेगा, प्रथम कोटि के अवकलन की जो आंसर शीट है वहीं से आर का मान निकलेगा, यहाँ से। तो क्या लिखना पड़ेगा, एक लाइन आपको लिखना पड़ेगी, ठीक है। प्रश्न में देख लो हिंदी में क्या लिखा है, महत्तम, और इसका अपोजिट आपको लिखना है न्यूनतम, ठीक है। तो इसे हम रफ कर देते हैं। अब आगे देखो समीकरण एक जो है यहाँ पे लिख देते हैं, एच माइनस क्या था, समीकरण एक, H minus R cot alpha, क्योंकि जरूरत पड़ेगी ना इसकी हमें, तो यहाँ पे हम लिख देते हैं, ठीक है, एच बराबर, ठीक है, जरूरत पड़ेगी तो इसलिए लिख दिया, अगर नहीं पड़ेगी कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो यहाँ पर आपको एक लाइन लिखना पड़ेगी, तो यहाँ पे लिख लो यस के महत्तम या न्यूनतम मान के लिए, तो क्या लिखना पड़ेगा, D S upon D R बराबर जीरो। तो D S upon D R की आंसर शीट देखो ये है, टू पाई एच माइनस का टू आर कॉट अल्फा बराबर जीरो। इतना आप लोग नोट करो, इसे हम रफ कर देते हैं, इसको भी हम रफ कर देते हैं। यहाँ से आर का मान निकालो, पहले टू पाई का जीरो में भाग लगा दो, तो H minus two R cot alpha बराबर जीरो के बटे टू पाई आएगा। तो आपको पता है जीरो के बटे टू पाई, तो डायरेक्ट लिख लो ना जीरो। यहाँ से टू आर कॉट अल्फा बराबर एच, तो आर बराबर H upon two cot alpha, तो आर बराबर one upon two H tan alpha. अब आपको यही आर का मान यहाँ पे चेक करना है, रखना है, या आर तो दिया नहीं यहाँ पे, अगर होता तो रखते, नहीं है तो कोई बात नहीं, नहीं रखेंगे, लेकिन आंसर शीट देखो निगेटिव की तो जीरो से छोटी है, तो आपको क्रियाविधि तो वही रखना ना जो आपने सीखी है पहले प्रकार में। इतने पर आपको लिखना है, हेडिंग तो डालना है। अब आपको D two S upon D R square लिखना है, इसके बाद इस, ये नहीं लिखना है, इसे लिखना है इतना, ठीक है। नहीं समझ में आ रहा हम आपको समझा देते हैं, यही आपको यहाँ पे लिखना है, आर बराबर one upon two H tan alpha पर। अब आपको समझ में आ रहा होगा ये आर का मान इसमें रखना है, नहीं है तो नहीं रखेंगे, लेकिन आंसर शीट जीरो से छोटी है, तो ये तो हमें पता चल गया कि महत्तम है ये वक्र पृष्ठ। तो यहाँ पर लिखना है आपको, इसको हम रफ कर देते हैं, आपको लिखना है आर बराबर one upon two H tan alpha पर वक्र पृष्ठ जो यस है क्या है, महत्तम है, वक्र पृष्ठ महत्तम है, ये तो हो गया, ठीक है। अब आपको क्या करना है, वेलन की त्रिज्या शंकु की त्रिज्या की आधी आपको दिखाना है। तो आपको समकोण त्रिभुज बड़ा वाला ले, लेना है, समकोण त्रिभुज ए ओ सी से, ठीक है, टेन अल्फा बराबर आपको लिखना है लंब बटे आधार, तो लंब था वहां पर ओ सी, फिगर से लिखना है, ठीक है, आप लोग देख लेना, फिगर से लिखना है, लंब बटे आधार, ठीक है। टेन अल्फा बराबर ओ सी कैपिटल आर था, ठीक है, और ओ ए एच था, यही था ना, ठीक है। अब आपको क्या करना है, वेलन की जो त्रिज्या है शंकु की त्रिज्या की आधी रखना है, तो एच का कोई काम नहीं, एच का मान रखो, कहाँ से रखो, ये आर है ना, और कैपिटल एच रखो, लंब बटे आधार कैपिटल एच, क्योंकि बड़े वाले शंकु की बात कर रहे हैं, समकोण लिया ना ए ओ सी। इसको हम रफ कर देते हैं, फिगर से आप लोग ध्यान देना है, क्योंकि फिगर तो हम रफ कर चुके हैं तो आपको पता है फिगर, ठीक है। वहाँ पर ए ओ सी लिया है समकोण त्रिभुज, सामने वाला लंब होगा और खड़ा खड़ा क्या हो जाएगा, आधार हो जाएगा, वही लिखा है। तो एच का मान यहाँ से निकालो, रखो, तो आर बरा आर के बटे कितना होगा, two R upon tan alpha, ठीक है। तो यहाँ पे लिख दो जो हमने रखा है मान एच बराबर two R upon tan alpha, कहाँ से रखा है, यहाँ से रखा है, ठीक है। जो आर बराबर one upon two into H tan alpha पर एस महत्तम है वक्र पृष्ठ, ये तो पहले बताना था। फिर उसके बाद हमें बेलन की जो त्रिज्या है, शंकु की त्रिज्या की आधी दिखाना है, इसको ऊपर लेके चलो, तो टेन अल्फा बराबर R tan alpha upon two R, इसकी ज़रूरत नहीं पड़ी जो हमने यहाँ पे लिखा है, ठीक है। तो इसको हम रफ कर देते हैं। अब देखो इसको इधर मल्टीप्लाई करो और ये कैंसिल कर दो, तो आर बराबर आर अपॉन टू। देखो ये स्मॉल are जो है वेलन की त्रिज्या है और जो कैपिटल आर है वो शंकु की त्रिज्या है, ठीक है। तो यहाँ पे लिखना है वेलन की त्रिज्या जो आई है, वेलन की त्रिज्या जो आई है वो एक बटा आधी किसकी है, शंकु की त्रिज्या की। तो यहाँ पे ऐसे करके लिख देना है शंकु की त्रिज्या। ये आप लोग क्या करो, इसको नोट कर लो, ये ये सेकंड पार्ट हो गया, ठीक है। उदाहरण अड़तीस हो गया, दो उदाहरण और बचे हैं इसके। इस प्रश्नावली की जो 6.5 है ना, इतने उदाहरण थे जो आपके सामने दिख रहे हैं। एक उदाहरण और है वो भी हम करवा देंगे, इकतालीस। पहले ये देख लो दो उदाहरण, फिर उसके बाद करवाएंगे एक जो उदाहरण बचा हुआ है। उदाहरण उनतालीस यहाँ पर आप लोग डाल लो, अड़तीस हो ही गए हैं, उनतालीस। यहाँ पर क्या लिखा है देख लो, अंतराल वन का फाइव में एफ एक्स बराबर टू एक्स क्यू माइनस का पंद्रह एक्स स्क्वायर प्लस का छत्तीस एक्स प्लस का वन द्वारा प्रदत्त फलन के निरपेक्ष उच्चतम और निरपेक्ष निम्नतम मानों को ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले ये बताइए, ये उदाहरण जो उनतालीस है कौन से प्रकार का है? ये अंतराल यहाँ पे मिला है चौथे प्रकार का है, तो चौथे प्रकार में एक बार अवकलन होता है, ठीक है। तो सबसे पहले फलन आपको लिख लेना है, तो यहाँ पे लिखना है दिया गया फलन, दिया गया फलन एफ एक्स बराबर, देखो एफ एक्स बराबर क्या है, टू एक्स क्यूब, दूसरा पद देखो कितना है, पंद्रह एक्स स्क्वायर प्लस का छत्तीस एक्स प्लस का वन। कितने पद हैं, एक दो तीन चार, गिनो, एक दो तीन चार, ठीक है। पहला पद है टू एक्स क्यूब, दूसरा पद है पंद्रह एक्स स्क्वायर माइनस का प्लस का छत्तीस एक्स, तीसरा पद है और लास्ट का पद है एक। एक बार अपकलन करो तो यहाँ पर अंतराल भी लिख लो, एक्स बिलोंग्स टू कितना है वन कामा फाइव, अपकलन करो एफ डैश एक्स बराबर छः एक्स स्क्वायर, यहाँ पे तीस एक्स और यहाँ पे प्लस का छत्तीस एक्स का वन और वन का जीरो अचर पद का, तो आपको केवल इतना लिखना है, ठीक है। अब लिखो एफ एक्स के उच्चिष्ट या निम्निष्ट मान के लिए, तो देख लेते हैं उदाहरण में हिंदी, वही हिंदी आपको यहाँ पे लिखना है जो उदाहरण में है। क्या है देख लो, निरपेक्ष उच्चतम और निरपेक्ष निम्नतम, तो यही आपको लिखना है। एफ एक्स के निरपेक्ष उच्चतम या निरपेक्ष निम्नतम मान के लिए, क्योंकि यहाँ से हमें x का मान ज्ञात होगा। X का मान ज्ञात करने के लिए ये लाइन लिखना पड़ती है, ठीक है। अब देखो क्या है, छः एक्स स्क्वायर माइनस का तीस एक्स प्लस का छत्तीस बराबर जीरो, छः कॉमन ले लो तो एक्स स्क्वायर छः पंचे तीस प्लस छतरंग छत्तीस बराबर जीरो, तो गुणनखंड करो तीन दूनी छः, ठीक है, छः का भाग लगा दो, ये वाला छः जीरो के बटे, तो डायरेक्ट लिखो ना जीरो के बटे छः जीरो ही होता है। अब आगे देखो दो दो पद में कॉमन ले लो तो एक्स मिला तो एक्स माइनस का थ्री, यहाँ से दो मिल गया, फिर एक्स माइनस थ्री आ गया, तो यहाँ पे देखो एक्स माइनस थ्री और एक्स माइनस दो बराबर जीरो, तो एक्स बराबर तीन कामा दो। अब दो मान हमें यहाँ पे मिले हैं और दो ये ले लो अंतराल, तो एक्स के कुल मान हमें पता चल जाएंगे। इसको हम रफ कर देते हैं, ठीक है। अब इसके आगे आपको लिखना है एक्स के कुल मान, इसके आगे क्या लिखना है, अंतराल का यूज करना है, तो यहाँ पे लिखना है एक्स के कुल मान। तो अंतराल में हमें वन कामा फाइव है, ठीक है, और एक्स के मान हमें दो मिल गए। सबसे पहले सबसे छोटी संख्या लिखो वन, फिर उससे बड़ी दो है, फिर उससे इससे बड़ी क्या है तीन है, सबसे बड़ी पाँच, ठीक है। चार मान आपको निकालना है, क्योंकि एक्स के कितने मान निकले हैं, चार मान निकले हैं, तो चार आंसर शीट आपको निकालना है। जो बड़ी होगी वो उच्चतम मान होगी, जो छोटी आंसर शीट निकलेगी वो निम्नतम मान होगी। तो फलन में आपको रखना है आंसर शीट निकालना है। तो यहाँ पे रखो, जहाँ जहाँ एक्स है वन रखो, टू इंटू वन का क्यूब, फिर माइनस का पंद्रह इंटू वन का स्क्वायर, आगे बढ़ो प्लस का छत्तीस इंटू वन, फिर प्लस का वन, ठीक है, दो पंद्रह, दो पंद्रह छत्तीस एक, ठीक है। तो यहाँ से क्या मिलेगा, दो मिलेगा, यहाँ से पंद्रह मिलेगा, यहाँ से छत्तीस मिलेगा, प्लस का एक, ठीक है। अब आपको क्या करना है, प्लस करना है, तो छत्तीस और दो अड़तीस और एक उनतालीस माइनस का पंद्रह, तो घटा लेंगे, नौ में से पाँच जाएगा चार मिलेगा, अब तीन में से एक जाएगा दो मिलेगा, तो एक आंसर शीट चौबीस आई है। अब दो पर निकालो, तो एफ दो बराबर, जल्दी जल्दी आप लोग यहाँ पर जहाँ पे बंद दिख रहा है दो रख दो ये वाला, ठीक है। फिर उसके बाद आप लोग हल करो, चलो हल करो, आठ मिलेगा, आठ दूनी सोलह, यहाँ पे चार मिल जाएगा, ठीक है, दो की घात दो चार, पंद्रह चक्कू साठ, छत्तीस दूना बहत्तर, दो छंग बारह, दो तीन छः एक सात, ठीक है। अब जोड़ो सोलह बहत्तर और एक जोड़ लो बहत्तर, ठीक है, और एक तिहत्तर। अब सोलह और जोड़ लो नौ छः तीन और सात और एक आठ माइनस का साठ, ठीक है। अब घटा लो, नौ में से जीरो गया नौ, आठ में छः गया दो, ये उनतीस आंसर सीट आई है। अब रखो तीन, जहाँ जहाँ एक्स है कितना रखना है, तीन रखना है। चलो इसको हम रफ कर देते हैं। अब यहीं पे जहाँ जहाँ आपको बंद दिख रहा है तीन रख लो, ठीक है। तो दिख रहा होगा दो इंटू तीन की घात तीन माइनस पंद्रह इंटू तीन का स्क्वायर छत्तीस इंटू तीन प्लस का एक। अब देखो तीन तिरका नौ तिया सत्ताईस, सत्ताईस दूनी चौवन, यहाँ पे देखो तीन तिरका नौ, पंद्रह नेमा एक सौ पैंतीस करके दे लो, नौ अपना पैंतालीस, नौ एकम नौ चार तेरह, ठीक है। यहाँ पे देखो छत्तीस तिया तिच्छा का अठारह, तीन तिरका नौ एक दस, एक सौ आठ आएगा। अब प्लस वाले पहले प्लस कर लो, एक सौ आठ और एक एक सौ नौ और चौवन प्लस कर लो, नौ चार तेरह और पाँच और एक छः, एक सौ तिरसठ आया और माइनस का एक सौ पैंतीस बराबर। अब घटा लो, तेरह में से पाँच जाएंगे आठ मिलेगा और यहाँ पर पाँच बचेगा, पाँच में से तीन जाएगा दो बचेगा, ठीक है, अट्ठाईस उत्तर आया। अब आपको एक मान और है पाँच, उस पर भी ज्ञात करना है, तो यह पाँच बराबर एक मान और निकालना है, तो दो इंटू पाँच की घात तीन माइनस का पंद्रह इंटू पाँच का स्क्वायर प्लस का छत्तीस इंटू पाँच प्लस का एक, पचम पच्चीस तिया एक सौ पच्चीस, ठीक है, पचम पच्चीस, पाँच दस, दो बारह, दो का गुणा करो, दो पंचे दस, दो दूनी चार एक पाँच, दो एकम दो ढाई सौ, पचम पच्चीस, ठीक है। अब पच्चीस का पंद्रह में इंटू करो, पंद्रह पना पचहत्तर, सात हासिल मिल गया, पंद्रह दूनी तीस और सात सैंतीस, ठीक है। यहाँ पे आ जाओ, पाँच छक्का तीस, तीन हासिल मिल गए, पाँच तीन पंद्रह और तीन अठारह, प्लस का एक, ठीक है। अब आगे देखो, इसको हम रफ कर देते हैं। यहाँ पर ये मान आया था एफ वन का, ठीक है। इतना आप लोग नोट करो क्योंकि हम यहाँ पे रफ करेंगे। अब अब आगे देखो, इसके आगे देखो, तो पहले प्लस प्लस कर लो एक सौ इक्यासी, ठीक है, एक सौ इक्यासी हो गया, ढाई सौ और प्लस कर लो तो एक आठ पाँच तेरह, दो और एक तीन, तीन और एक चार, चार सौ इकतीस प्लस का हो गया माइनस तीन सौ पचहत्तर, ठीक है। ये मान निकल रहा है एफ फाइव का निकल रहा है। चलो माइनस कर लो, ग्यारह में से पाँच जाएंगे छः मिलेगा, और यहाँ पे दो बचा, बारह में सात जाएंगे पाँच मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे तीन, तीन में से तीन गया जीरो, तो ये आंसर शीट आई है छप्पन। सबसे बड़ी आंसर शीट देखो कौन सी है, छप्पन, छप्पन, चौबीस, उनतीस, अट्ठाईस, सबसे बड़ी आंसर शीट छप्पन है, ठीक है। तो एक हमें उच्चतम मान पता चल गया छप्पन, और सबसे छोटी आंसर शीट देखो कौन सी है, अट्ठाईस, उनतीस, चौबीस, छप्पन में सबसे छोटी आंसर शीट चौबीस है, ठीक है। तो यहाँ पे लिखना है अतः, हिंदी देख लो, निरपेक्ष उच्चतम मान जो लिखा है वही लिखना है आपको। तो यहाँ पे लिखो निरपेक्ष उच्चतम मान छप्पन आया है सबसे ज़्यादा, एक्स बराबर पाँच पर, ठीक है। और सबसे छोटी आंसर शीट देख लो चौबीस है, सबसे छोटी चौबीस है, एक्स बराबर वन पर। तो यहाँ पे लिखना है चौबीस एक्स बराबर वन पर। और हिंदी आपको लिख लेना है निरपेक्ष निम्नतम मान। ये तो कंप्लीट हो गया उदाहरण, <clears throat> इसे नोट कर लो, ठीक है, इतना नोट करो, इसको हम रफ कर देते हैं। अब आपको देखना है उदाहरण चालीस, उनतालीस हो गया ना कंप्लीट। यहाँ पर हम नंबर चेंज कर देते हैं, चालीस कर लेते हैं। देखो चालीस में क्या लिखा है, एफ एक्स बराबर इतना, x belongs to minus one comma one द्वारा प्रदत्त एक फलन एफ के निरपेक्ष उच्चतम और निरपेक्ष निम्नतम मान ज्ञात कीजिए। तो उनतालीस की तरह है चालीस, तो प्रकार तो लिख देते हैं, चौथे प्रकार का है, एक बार अपकलन करना है। तो सबसे पहले क्या लिखना है, दिया गया फलन आपको लिख लेना है, ठीक है, एफ एक्स बराबर आपको यहाँ पे लिखना है। तो एफ एक्स बराबर क्या है, बारह इंटू एक्स की घात चार बटे तीन माइनस कितना है, छः इंटू एक्स की घात एक बटा तीन। ठीक है, और अंतराल भी लिख लेना है, x belongs to minus one comma one. अब आपको अवकलन करना है, एक बार होगा अवकलन प्रकार चार में एक बार ही अवकलन होता है। बारह घातें आगे कर लो, एक घात कम कर लो, ठीक है, यहाँ पर घातें आगे कर लो, एक घात कम कर लो, तो तीस चौक बारह, चार चक्कू सोलह, एक्स की घात कितनी आएगी, एक बटा तीन आएगी, यहाँ पे तीन दूनी छः, तो कितना मिलेगा, दो मिल जाएगा, एक्स की घात हमें मिल जाएगी माइनस दो बटे तीन। तो घात धनात्मक कर लो, घात क्या कर लो, धनात्मक कर लो ना, ठीक है। ये आंसर शीट आई है एफ डैश एक्स की आई है। एक बार अवकलन करने के बाद में आपको एक्स का मान निकालना है, एक लाइन लिखना पड़ेगी। तो यहाँ पे हिंदी देख लो क्या है, निरपेक्ष उच्चतम और निरपेक्ष निम्नतम, तो यही आपको लिखना है एफ एक्स के निरपेक्ष उच्चतम या निरपेक्ष निम्नतम मान के लिए। यहाँ से एक्स का मान पता चल जाएगा, एफ डैश एक्स बराबर जीरो करना है आपको, ठीक है। अब एफ डैश एक्स का मान देख लो कितना है, सोलह एक्स की घात एक बटा तीन माइनस दो बटे एक्स की घात दो बटे तीन बराबर जीरो। इसको उस तरफ लेके चलो तो सोलह एक्स की घात एक बटा तीन बराबर दो बटे एक्स की घात दो बटे तीन। अब आपको कैंचीदार गुणा करना है, क्रॉस इंटू करना है। इसको हम रफ कर देते हैं, इसके आगे देखो इतना आप नोट करते रहा करो, ठीक है, हट जाते हैं। अब देखो आगे इसका इसमें इंटू करना है, क्रॉस इंटू करो तो यहाँ पे दो बटे तीन घात, यहाँ पे एक बटा तीन जुड़ जाएगी, सोलह नीचे भेज दो, तो एक्स की घात एक बटा तीन गुणे में घातें जुड़ जाती हैं, तो दो बटे तीन बराबर कितना होगा, दो बटे सोलह, काट लो दो एकम दो, दो अट्ठे सोलह, एक्स की घात कितनी मिलेगी, एक मिलेगी, क्योंकि दो और एक तीन बटे तीन काट लो, एक घात लिखी नहीं जाती है, एक बटा आठ। तो एक्स के कुल मान एक तो पता चल गया, अब अंतराल से आपको ले लेना है दो, तो एक्स के कुल मान आपको लिखना है। तो सबसे पहले सबसे छोटा, फिर उससे बड़ा, फिर सबसे बड़ा, ठीक है, माइनस वन सबसे छोटा, फिर एक बटा आठ, फिर आपको वन लिखना है। अब तीन आंसर सीटें निकालना है, सबसे बड़ी आंसर शीट उच्चतम मान हो जाएगी, सबसे छोटी आंसर शीट निम्नतम मान हो जाएगी, क्योंकि हमसे पूछा गया निरपेक्ष उच्चतम और निरपेक्ष निम्नतम मान पूछे गए, ठीक है। ऐसे ही प्रकार चार में हल करना है आपको, इसको हम रफ कर देते हैं। अब आपको तीन आंसर शीट निकालना है, तो माइनस वन रखो, प्रश्न में रखो, जो फलन दिया गया है वहीं पे रखो, क्या है बारह एक्स की घात चार बटे तीन है, माइनस वन की घात चार बटे तीन, ठीक है।
और माइनस छः माइनस वन की घात एक बटा तीन हल करो तो बारह, इसे कैसे हल करोगे, माइनस वन की घात दो और होल घात कितनी कर दो, दो बटे तीन, ठीक है, प्लस बना लो, प्लस में घात चाहे जितनी हो वन ही मिलेगा। यहाँ पर घनमूल, इसका घनमूल जानते हो भाई, घनमूल इसका कैसे निकालो, तीन का जोड़ा बना लो, ठीक है, minus one minus one minus one, हल करो माइनस वन ही मिलेगा, तो यहाँ से माइनस वन ही निकलेगा, घनमूल है ये। यहाँ पे स्क्वायर है तो क्या मिल जाएगा, वन मिल जाएगा और दो बटे तीन, ठीक है, और यहाँ से माइनस माइनस प्लस। अब आपको दिख रहा होगा वन की घात अब चाहे जितनी हो तो वन ही मिलेगा, तो बारह एकन बारह प्लस छः कितना हुआ यहाँ पे अठारह, एक आंसर सीट आई है। अब रखो वन अपॉन एट, तो एफ वन अपॉन एट बराबर रखो, फलन में ही आपको रखना है बारह इंटू वन अपॉन एट की होल घात चार बटे तीन माइनस का छः और वन अपॉन एट की होल घात एक बटा तीन, इसका घनमूल हो जाएगा एक बटा दो। यहाँ से देखो बारह, यहाँ पर एक बटा दो की घात तीन बना लो, ठीक है, चार बटे तीन माइनस छः, यहाँ पे बना लो दो की घात तीन, ठीक है, ये घात कट जाएगी, ये भी कट जाएगी इससे। यहाँ पर एक बटा दो की होल घात चार मतलब सोलह मिल जाएगा यहाँ पे, यहाँ पे एक बटा दो की घात एक तो एक बटा दो ही मिलेगा। तो यहीं पे थोड़ा सा हल कर रहे हैं, तो बारह यहाँ पे कितना मिलेगा, एक बटा दो मतलब दो की घात चार सोलह मिल जाएगा। तो एक बटे सोलह यहाँ पे रखो, यहाँ पे छः बटे दो रखो। थोड़ा सा हल करेंगे इसके, इसको हम रफ कर देते हैं, आगे देखो, ठीक है, ये मान निकला था एफ माइनस वन पे, ठीक है, इतना आप लोग देखो। अब आगे देखो करना क्या है, ठीक है, बराबर कैंसिल करो, चार तीनों बारह, चार चक्कू सोलह, यहाँ पे कितना आया माइनस छः बटे दो, लघुत्तम ले लो कितना मिलेगा चार मिल जाएगा, ठीक है, तीन, और यहाँ पे कितना आएगा दो दूनी चार, मतलब दो बार हाँ हमने पहाड़ा पढ़ लिया है, ऊपर गुणा करो बारह मतलब माइनस नौ बटे चार, ये उत्तर निकला है, यहाँ पे लिख देते हैं माइनस नौ बटे चार, ठीक है, ये उत्तर आया है एफ वन अपॉन एट का आया है, ठीक है। अब आपको रखना है एफ वन, एक आंसर शीट और निकालना है, तो देखो बारह इंटू वन की घात चार बटे तीन और माइनस छः इंटू वन की घात एक बटा तीन। अब वन की घात चाहे जितनी हो वन ही मिलेगा, प्लस का है तो कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पे देखो प्लस का है कोई दिक्कत नहीं, तो क्या मिला छः मिला, तो ये आंसर शीट मिल गई एफ वन की। अब सबसे बड़ी आंसर शीट देखो कितनी आपको दिख रही है, सबसे बड़ी अठारह दिख रही है, और सबसे छोटी आंसर शीट देखो माइनस की है यहाँ पर सबसे छोटी, ठीक है। तो उच्चतम मान अठारह आ गया और न्यूनतम मान माइनस नौ बटे चार आ गया। अब आपको लिख देना है अतः निरपेक्ष उच्चतम मान x बराबर माइनस वन पर अठारह आया है, इसको हम रफ कर देते हैं। अतः निरपेक्ष मान, निरपेक्ष उच्चतम मान बराबर अठारह आया है x बराबर माइनस वन पर। ठीक है, अब लिखो निरपेक्ष निम्नतम मान क्या निकला है, सबसे छोटा निगेटिव मिला है माइनस नौ बटे चार। किस पर निकला है, x बराबर वन अपॉन एट पर। ये तो कंप्लीट हो गया, इसको आप लोग नोट करो। एक उदाहरण और बचा है वो भी करवाएंगे। उदाहरण चालीस हो गया ना, ठीक है, इतना आप लोग नोट करो जल्दी। आप लोग उदाहरण इकतालीस देखिए, यहाँ पर बताया गया है शत्रु का एक अपाचे हेलीकॉप्टर वक्र, आगे लिखा है y बराबर एक्स स्क्वायर प्लस सेवन के अनुदिश प्रदत्त पथ पर उड़ रहा है। आगे लिखा है बिंदु तीन कामा सात पर स्थित एक सैनिक अपनी स्थिति से न्यूनतम दूरी पर, आगे लिखा है हेलीकॉप्टर को गोली मारना चाहता है। आगे लिखा है न्यूनतम दूरी ज्ञात कीजिए। तो इस प्रकार का प्रश्न हम हल करवा चुके हैं प्रश्न नंबर सिक्स पॉइंट फाइव में। बात करते हैं प्रश्न सत्ताईस के, इसका हल आप लोग देख लेना है और एक उदाहरण और देख लेना है। यहाँ पे लिख देते हैं उदाहरण पैंतीस, मीन्स प्रश्न सत्ताईस का हल और उदाहरण पैंतीस का हल जैसे करवाया था आप लोगों को, ऐसे ही आपको उदाहरण इकतालीस भी हल करना है। यहाँ पर दूरी का फार्मूला लगाना है आपको। फार्मूला यहाँ पे लिख देते हैं x one minus x two का whole square plus y one minus y two का होल स्क्वायर। और ये दूरी आपको क्या यहाँ पे बतानी है, न्यूनतम बतानी है। जब न्यूनतम बता देनी है उसके बाद न्यूनतम दूरी भी ज्ञात करना है। तो इसका आप लोग हल देखो, यहाँ पर करवा देते हैं। इकतालीस आपको लिख लेना है यहाँ पे, ठीक है। सबसे पहले आपको बिंदु की जरूरत पड़ेगी, दो बिंदु की जरूरत पड़ेगी यहाँ पे। तो एक बिंदु हम वक्र से ले लेंगे, एक बिंदु दिया गया तीन कामा सात। वक्र से कैसे लेना है हम आपको बताते हैं। जैसे एक बिंदु एक्स कामा वाई होता है तो एक्स भुज आपको ले लेना है और वाई एक्स के पदों में ही लेना है, तो यहाँ से ले लो एक्स स्क्वायर प्लस सेवन, ठीक है। तो बिंदु क्या मिल जाएगा, x comma x square plus seven. तो इसी वक्र पर आपको ये बिंदु लेना है और एक बिंदु दिया गया है और दूरी का फार्मूला लगा लेना है। उसके बाद दो बार आपको अवकलन करना है, क्योंकि ये जो उदाहरण इकतालीस है पहले प्रकार का है और पहले प्रकार में दो बार अवकलन होता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग लिखो वक्र पर बिंदु, वक्र लिख लो पहले y बराबर एक्स स्क्वायर प्लस सेवन पर बिंदु यही लिख लो जो हमने आपको यहाँ पे बताया है, x comma x square plus seven, ठीक है। और एक बिंदु आपको दे दिया गया है पहले से तीन कामा सात, एक बिंदु ये मिल गया है x comma x square plus seven, ठीक है। अब आपको क्या करना है, दूरी का फार्मूला लगाना है। तो यहाँ पे लिख देते हैं सूत्र d बराबर x one minus x two का whole square plus y one minus y two का होल स्क्वायर रूट के अंदर। तो d बराबर ये एक्स वन ले लो और ये वाई वन, यहाँ से ले लो एक्स टू और इसे वाई टू, ठीक है। इतना आप लोग तब तक लिखो, इसको हम रफ कर देते हैं। अब आपको क्या करना है, मान रखना है, उसके बाद आपको अवकलन करना है दो बार। एक्स वन का मान एक्स है, एक्स टू का मान तीन है, होल स्क्वायर प्लस यहाँ से देखो वाई वन का मान है एक्स स्क्वायर प्लस का सेवन, वाई टू का मान माइनस सेवन है, ठीक है, होल स्क्वायर ये कट गया, प्लस का सात माइनस का सात, तो डी बराबर एक्स माइनस तीन का होल स्क्वायर प्लस यहाँ पे दो दूनी चार मिल जाएगा। अब आपको रूट दिख रहा है, हमने आपको बताया था प्रश्न सिक्स पॉइंट फाइव में, चाहे प्रश्न हल करो चाहे उदाहरण हल करो, अगर आपको रूट मिल जाए तो अवकलन बाद में करना है, पहले आपको दोनों पक्षों का वर्ग कर लेना है, क्योंकि ये ट्रिक हमने आपको बताई थी। कहीं आपको उच्चिष्ट और निम्निष्ट में रूट मिल जाए प्रश्न में तो सबसे पहले आपको वर्ग कर लेना है दोनों पक्षों का, उसके बाद अवकलन करना है, ठीक है। तो यहाँ पर हम वर्ग करेंगे। अगर आप लोग ने यहाँ पर डायरेक्ट अवकलन कर लिया तो कठिन होगा, गलत भी हो जाएगा प्रश्न, क्योंकि रूट में अवकलन टफ होता है, ये बात आपको पता है। तो इसीलिए बोलते हैं जब भी रूट मिल जाए वर्ग करने के बाद ही अवकलन करो। तो यहाँ पे लिख देते हैं दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, और जैसे बात करें अवकलन में, अवकलन में वर्ग ना करना, जैसे अवकलन में आ जाए और कह दे अवकलन एक्स के सापेक्ष ज्ञात कीजिए, तो आपको जैसा मिल जाए प्रश्न में वैसे ही अवकलन करना। केवल ये ट्रिक उच्चिष्ट और निम्निष्ट में हम बता रहे हैं, रूट मिल जाए वर्ग करने के बाद अवकलन करना, और कहीं आपको ये ट्रिक यूज नहीं करना है, ठीक है। दोनों पक्षों का वर्ग करने पर तो यहाँ पे क्या मिलेगा, डी स्क्वायर बराबर इधर रूट हट जाएगा, ठीक है। अब आपको हमने बताया था डी स्क्वायर को हम क्या कर लेते हैं, बाई ले लेते हैं। ये बात हमने और भी जगह बताई है, जब रूट हटता है तो हम क्या करते हैं, दूसरा चर ले लेते हैं। ये सिंबल आपको ये बताएगा डी स्क्वायर के स्थान पर बाई रखने पर, ये आपको दिख रहा है तीर, ठीक है। तो इसके आगे हल करवाते हैं, इसको हम रफ कर देते हैं।
अब आपको बाई ले लेना है, तो यहाँ पर देखो क्या करना है, आपको बाई बराबर लिख लेना है एक्स माइनस थ्री का होल स्क्वायर प्लस का एक्स की घात चार, अवकलन करना है दो बार, तो d y upon d x बराबर दो आगे एक घात कम करना है, लेकिन घात के अंदर वाले का दोबारा अवकलन होगा, एक्स का वन थ्री का जीरो, यहाँ पे आ जाओ, चार आगे एक घात कम करना है तीन, ठीक है। थोड़ा सा हल करते हैं तो इतना मिलेगा, यहाँ से इतना मिलेगा। ये आंसर शीट आई है d y upon d x की। फिर एक बार अवकलन करो d two y upon d x square, दो बार अवकलन होगा, दो ऐसे रखेंगे, एक्स का वन तीन का जीरो, अचर पद का जीरो होता है, यहाँ पे तीन आगे तो चार तीन बारह, एक्स की घात दो बचेगी ना, एक कम करोगे घात तीन में से एक तो दो ही मिलेगी, इसको हम रफ कर देते हैं, ठीक है। अब आपको क्या करना है, सही से लिख लेना है थोड़ा सा, यहाँ पे दो मिला और यहाँ से बारह एक्स स्क्वायर मिला। अब आपको एक्स का मान निकालने के लिए एक लाइन लिखना पड़ेगी, तो यहाँ पे लिखो वाई के उच्चिष्ट या निम्निष्ट मान के लिए, तो हिंदी देख लेते हैं, प्रश्न में जो है वही आपको लिखना है। तो उदाहरण इकतालीस में न्यूनतम लिखा है हिंदी, और इसका अपोजिट ले लेना है आपको, महत्तम ले लेना है या अधिकतम ले लेना है, ठीक है, या निम्नतम ले लेना है। तो निम्नतम या न्यूनतम एक ही बात होती है, ठीक है। तो उच्चतम ले लो यहाँ पे, वाई के उच्चतम या न्यूनतम मान के लिए, न्यूनतम का अपोजिट महत्तम लिख लो, महत्तम या न्यूनतम मान के लिए। अब आपको यहाँ से x का मान निकालना है, कैसे, d y upon d x बराबर जीरो करना है। D y upon d x की आंसर शीट देखो, दो एक्स माइनस का तीन प्लस का चार एक्स क्यू। सबसे पहले आपको क्या करना है, अवरोही क्रम में घातें लिखना है। सबसे बड़ी घात चार एक्स क्यू, फिर उससे छोटी कितना मिलेगा टू एक्स, फिर माइनस का छः बराबर जीरो, दो का भाग लगा दो यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पर हम हल कर रहे हैं थोड़ा सा, यहाँ पे देखो दो का भाग लगा लें, कितना मिलेगा टू एक्स क्यू, फिर प्लस का एक्स और माइनस का तीन, तो टू एक्स क्यू प्लस का एक्स माइनस का तीन। अब आपको घातें कितनी दिख रही हैं, तीन, तो शेष फल फिर में यूज करना है यहाँ पे। ये आपने Class 9th में पढ़ी होगी शेषफल प्रमेय कैसे यूज करते हैं, हम जीरो बनाते हैं एल एच एस, मान रखेंगे एक्स के plus minus one plus minus दो प्लस माइनस तीन, ऐसे करके मान हम रखेंगे। पहले प्लस एक रखेंगे फिर माइनस वन रखेंगे, जब तक जीरो नहीं मिल जाता है हम चेक करते रहेंगे। तो एक्स बराबर अगर वन रख दें हम यहाँ पर तो कितना मिलेगा एल एच एस में देखो, दो इंटू वन का क्यूब प्लस का वन माइनस का तीन, जीरो बनाना है, ठीक है। तो यहाँ पर दो मिलेगा प्लस का एक माइनस का तीन, तो तीन माइनस तीन बराबर जीरो मिल गया। तो एक्स बराबर वन जो है इसका एक गुणनखंड है। लिखोगे कैसे, एक्स बराबर वन है, वन को इस तरफ लाएंगे ना तो एक्स माइनस वन, ये जो ब्रैकेट है एक्स माइनस वन इसका एक गुणनखंड है। तो कितनी बार लिखना है, तीन बार लिखना है। अधिकतम घात कितनी दिख रही, तीन दिख रही, तो आपको तीन बार ऐसे करके लिखना है, थोड़ी थोड़ी दूरी पर आपको लिखना है, ऐसे करके गुणनखंड करना है, ठीक है। अब आपको पदों को मैच करना है, कैसे, हमें चाहिए टू एक्स क्यू चाहिए, तो इस, इस ब्रैकेट में कितने का इंटू कर दें कि हमें टू एक्स क्यू मिल जाए। तो टू एक्स स्क्वायर का गुणा कर दो, क्योंकि एक घात यहाँ पर, दो घात यहाँ पे, तीन घात हो गई, तो ये पद मैच हो गया। अब चाहिए एक्स हमें प्लस का, तो हमें क्या मिल रहा है, इसका इसमें इंटू करेंगे माइनस का टू एक्स स्क्वायर मिल रहा है, तो एक्स स्क्वायर का पद नहीं चाहिए, कैंसिल करना है। तो यहाँ पर माइनस का टू एक्स स्क्वायर मिला है और यहाँ पर आपको प्लस का टू एक्स स्क्वायर चाहिए, तभी कैंसिल होगा। तो टू एक्स यहाँ पे लिखना है, क्यों, एक घात अंदर मिलेगी एक बाहर, टू एक्स स्क्वायर प्लस का और यहाँ पे two x square minus cancel हो गया, क्योंकि हमें चाहिए नहीं है, हमें चाहिए एक्स। अब देखो यहाँ से कितना मिलेगा, माइनस का टू एक्स मिला, ठीक है, चाहिए प्लस का एक्स, तो आपको क्या करना है, प्लस का तीन का इंटू कर देना है, तो तीन एक्स प्लस का यहाँ पे और माइनस का टू एक्स, एक घट जा, दो घट जाएंगे, प्लस का एक्स आएगा, मैच हो गया। अब लास्ट वाला पद अपने आप मैच होता है, जैसे माइनस का तीन है, तीन का गुणा करो माइनस वन में, तो माइनस का तीन, लास्ट वाला पद अपने आप मैच होता है। अगर अपने आप मैच हो गया तो गुणनखंड सही कर रहे हो, अगर अपने आप ये लास्ट वाला पद मैच नहीं हुआ है तो गुणनखंड गलत कर रहे हो। तो ऐसे करके शेषफल फिर में नाइन्थ में आपने पढ़ रखी है, तो यहाँ पर भी यूज होगा। तो x माइनस वन कॉमन ले लेना है। अब ब्रैकेट में क्या मिलेगा, टू एक्स स्क्वायर प्लस का टू एक्स प्लस का थ्री मिलेगा। अब आपको x के मान निकालना है, पहले हम इसके बराबर जीरो कर लेंगे, तो x का मान हमें क्या मिल गया, यहाँ पे वन मिल गया। अब यहाँ पर हम निकालेंगे x का मान, तो आगे देखो इसको हम हल कर रहे हैं, ठीक है। तो d two y upon d x square की आंसर शीट ये जो है रफ ना करना, क्योंकि यहाँ पर चेक होगा। तो यहाँ पर आपको दूसरा वाला ब्रैकेट लिखना है, क्या है, टू एक्स स्क्वायर प्लस का टू एक्स प्लस का थ्री, गुणनखंड होंगे तीन दूनी छः, तीन और दो ले रहे हो पाँच मिलेगा, घटाओगे एक मिलेगा, चाहिए दो, मिलेगा नहीं गुणनखंड। तो क्या कर लो, श्रीधराचार्य फार्मूला लगा लो। तो यहाँ पे लिख लो द्विघातीय सूत्र, ये टेंथ में आपने पढ़ा होगा, x बराबर minus b plus minus b square minus four a c upon two a, ठीक है। तो x बराबर यहाँ से मिलेगा आपको b, ठीक है, यहाँ पे, ठीक है, प्लस माइनस दो का स्क्वायर, मतलब यहाँ पे रखोगे b का मान दो, दो का स्क्वायर चार, और फोर ए सी, ए का मान दो है और सी का मान कितना है, तीन है। तो चाहो तो डायरेक्ट लिख लो, चार दूनी आठ, आठ सोलह, आठ तिया चौबीस, तो यहाँ पे चौबीस लिख लो माइनस का, ठीक है, अपान में टू इंटू टू। ये आंसर शीट यहाँ पर हम कहीं लिख देते हैं क्योंकि यहाँ पर चेक होगा ना, न्यूनतम यहाँ पे बताना है, तो यहाँ पर हम लिख देते हैं। अब रफ कर रहा है, ठीक है, अब कोई दिक्कत नहीं है, रफ कर देते हैं। थोड़ा सा हल करो, माइनस का दो प्लस माइनस माइनस का बीस मिला। अब रूट के अंदर आपको दिख रहा है माइनस का है, तो ये काल्पनिक है, ये एक्स का मान क्या आया है, काल्पनिक, ठीक है। तो इसे छोड़ दो क्योंकि हमें एक्स के मान वास्तविक चाहिए होते हैं उच्चिष्ट और निम्निष्ट में, तो इसे छोड़ दो, केवल और केवल एक्स बराबर वन निकला है, तो वो उसी पर चेक कर लो, एक्स बराबर वन पर चेक करो, ठीक है, एक्स बराबर वन पर हम चेक करेंगे। इतना आप लोग तब तक नोट करो, ठीक है। इसको हम रफ कर देते हैं, एक्स बराबर वन पर हम चेक करेंगे और प्रश्न में हमें यही बताया गया कि न्यूनतम आपको बताना है, तो हमें निगेटिव की आंसर शीट प्लस की आंसर शीट चाहिए है, तभी न्यूनतम होगा। यहाँ पे रखो एक्स का मान वन, ठीक है, तो दो प्लस का बारह कितना मिला, चौदह, ग्रेटर देन जीरो, जीरो से बड़ी आंसर शीट आई है, तो दूरी क्या हो जाएगी, न्यूनतम हो जाएगी। तो आपको लिख देना है यहाँ पे इम्प्लाई that x बराबर वन पर वाई क्या होगा, न्यूनतम है। अब प्रश्न में क्या लेके चले थे, डी लेके चले थे दूरी को, तो अपना उल्लू सीधा करने के लिए हमने ये चर जो है बाई ले लिया था, तो बाई के लिए लिखा है, तो आपको पता है कि अंश में चेंज नहीं होता है, अगर बाई न्यूनतम है तो डी स्क्वायर भी न्यूनतम होगा। तो यहाँ पे एक लाइन और लिखना है, एक्स बराबर वन पर डी स्क्वायर बराबर लिया था ना, तो डी स्क्वायर भी न्यूनतम होगा, इसे ऐसे करके लिखना है, ठीक है। अब डी स्क्वायर के बराबर ये आपने लिया था बाई, तो अब आपको क्या करना है, डी में कन्वर्ट और करना है, क्योंकि डी दूरी वाला फार्मूला लगा था ना, तो डी के लिए एक लाइन और लिखो यहाँ पर, एक्स बराबर वन पर डी, डी भी न्यूनतम होगी, या न्यूनतम है, डी भी न्यूनतम होगा या है, ऐसे लिखो। अब आपको यहाँ पे समझ में आ रहा होगा, जितने आप चर चेंज करोगे वहाँ पर, जहाँ पर हमने दूरी का फार्मूला लगाया था, जितने चेंज करोगे उनके लिए सभी के लिए लाइन लिखना पड़ेगी। आपने बाई कन्वर्ट किया था, फिर उससे पहले क्या था डी स्क्वायर, डी स्क्वायर से पहले क्या था डी था, तो ये लाइन आपको लिखना पड़ेगी। इतना हो गया, ठीक है। अब आपको न्यूनतम दूरी भी ज्ञात करना है, तो इसको हम रफ कर देते हैं। अब न्यूनतम दूरी आपको ज्ञात करना है, ये तो हमने यहाँ पर दिखा दिया, इतना तो कंप्लीट हो गया, ठीक है। अब आपको क्या लिखना है, न्यूनतम दूरी का मान भी ज्ञात करना है, क्योंकि यहाँ पे लिखा है, आपको दिख रहा होगा न्यूनतम दूरी ज्ञात कीजिए। तो न्यूनतम दूरी d बराबर क्या था, रूट के अंदर, क्योंकि बिंदु जो आपने लिए थे यहाँ पे हम बता देते हैं, x comma x square plus सात यही लिया था, तो एक्स वन माइनस यही था, देख लो एक्स की घात चार यही था, ठीक है। अब यहीं पर आपको एक्स का मान रखना है, तो वन माइनस का तीन का स्क्वायर प्लस वन की घात चार, डी बराबर माइनस दो का स्क्वायर कितना होगा, चार होगा, प्लस वन का, वन की घात चाहे जितनी हो, अगर प्लस वन है चाहे जितनी घात हो, वन आपको लिख लेना है। तो डी बराबर क्या है, रूट पाँच मात्रक, मात्रक लिखो चाहे इकाई लिखो, और एक्स बराबर वन पर ये दूरी निकली है, ठीक है। ये दूसरा वाला जो है यहाँ पर पार्ट हमसे मांगा गया था, तो ये भी हो गया, ठीक है। उदाहरण इकतालीस ये कंप्लीट हो गया। कहने का मेरा ये मतलब है कि प्रश्नावली 6.5 के उदाहरण इकतालीस थे, ठीक है, जो कंप्लीट हमने करवा दिए हैं। अब अगली क्लास में हम क्या करेंगे, विविध प्रश्नावली के प्रश्नों को हल करवाएंगे। तो इतना तो आपको समझ में आया होगा जो हमने यहाँ पर इस क्लास में आप लोगों को पढ़ाया है। अगर क्लास अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना है, और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो साथ साथ चैनल सब्सक्राइब करने के बाद में बेल आइकन जरूर प्रेस करना, क्योंकि उसमें आपका ही फायदा है। जब भी हम वीडियो को अपलोड करेंगे तो यूट्यूब द्वारा नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा। मिलते हैं अगली क्लास में, आज के लिए इतना ही काफ़ी है। धन्यवाद।